भंडारे वाली हलवाई जैसी बिल्कुल खट्टी मीठी kaddu ki sabji बनानी हो तो ये आसान सी रेसिपी आप सभी के लिए है। आने वाले त्योहारों के लिए खास आप ये परफेक्ट kaddu ki sabji ज़रूर बनाएं और इसके साथ मेरी रेसिपी से बनी ये मसाला पूड़ियाँ भी ज़रूर बनाएं। तो भंडारे वाले kaddu ki sabji इस हरे वाले कच्चे कद्दू से बनाई जाती है। तो ये एक किलो मैंने कद्दू ले लिया है, इसको काट लीजिए। काटने के बाद इसके बीज का जो पार्ट होता है वो हम काट के हटा देंगे। कद्दू को छोटे-छोटे पीसेस में काट लीजिए और फिर इसको हम एकदम पतले-पतले स्लाइसेस में इस तरीके से कट करेंगे। इससे आपकी kaddu ki sabji बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाती है। तो इसी तरीके से मैंने सारे कद्दू के पत्ते स्लाइसेस काट के इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब बिल्कुल हलवाई स्टाइल बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे कॉपर का लगन ले लिया है। इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तो सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। मैंने पाँच से छः बड़े चम्मच जितना डाला है। तेल को एकदम बढ़िया गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, आधी छोटी चम्मच सौंफ लिया है, थोड़ी सी अजवाइन ली है, थोड़ा कलौंजी लिया है, थोड़ी सी राई ली है, एक से दो तेज पत्ता लिया है, एक छोटा चम्मच मेथी दाना लिया है, एक सूखी लाल मिर्च ली है और दो से तीन हरी मिर्च ली हैं। तो इन सभी चीज़ों का आप तड़का ज़रूर लगाएं तेल में, इससे बढ़िया फ्लेवर आता है। अब आधी टीस्पून जितना हम इसमें डाल देंगे हींग, एक छोटी चम्मच कुटा हुआ हम खड़ा धनिया डालेंगे, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे, एक इंच कुटा हुआ अदरक डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और तेल में अच्छे से इन सभी मसालों को भून लेंगे। उसके बाद हमने जो कद्दू काट के रखा है वो सारा हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिलाने के बाद हम बीच में डालेंगे इसके आधी छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर और इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे दो तीन मिनट तक। कद्दू भुन जाने के बाद इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच जितना डालेंगे सौंफ पाउडर। तो सौंफ के पाउडर से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। अब डाल देंगे एक बड़ा चम्मच जितना धनिया पाउडर और एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर और डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल दीजिए और आधी छोटी चम्मच ही हम इसमें डालेंगे काला नमक। तो काला नमक बहुत ज़रूरी है, इसे ज़रूर से डालिएगा जब भी आप kaddu ki sabji बनाएं। अब मसालों के साथ कद्दू को ना मीडियम फ्लेम पे एक दो मिनट तक भूनते हुए पका लीजिए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा कप जितना पानी और जब सब्जी में उबाल आने लगे तो हम इसको ढक के पाँच से दस मिनट तक पका लेंगे। तो दस मिनट में ही हमारी जो kaddu ki sabji है ना वो अच्छे से पक जाती है और देखिए कितना बढ़िया रोगन यानी कि ऑयल भी सेपरेट हो गया है और मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पे ना एक दो मिनट तक भूनते हुए पकाएंगे और स्पैचुला की मदद से ही आप इसको हल्का हल्का मैश कर लीजिए। अगर आपको पूरी तरह से गुटा हुआ kaddu ki sabji पसंद है तो आप इसको और पका के मैश कर सकते हैं, बट ये धीरे धीरे और थिक होता जाता है। अब खट्टी मीठी kaddu ki sabji है तो हम इसमें डालेंगे मिठास के लिए एक बड़ा चम्मच जितना जैगरी यानी कि गुड़। साथ ही में डाल देंगे एक छोटा चम्मच जितना आमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए और साथ में डाल देंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बस मिक्स कीजिए और हमारी ये परफेक्ट हलवाई स्टाइल कद्दू की खट्टी मीठी सब्जी तैयार है। सब्जी की कंसिस्टेंसी और टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट है। आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं मसालों के साथ या पानी और डाल के। अब इसके साथ खाने के लिए मैं आपको फटाफट से बता देती हूँ मसाला पूरी। तो आज आटे में हम भिगोए हुए चना दाल पीस के डालेंगे मसाला पूरी बनाने के लिए। तो मिक्सी के जार में हमने चना दाल लिया है, इसको पीस के हमने ऐड कर दिया है आटे में। तीन कप आटा लिया था। इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे रब करके, दो चुटकी हींग डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, कलौंजी और हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब डाल देंगे इसमें दो बड़े चम्मच जितना तेल, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए और उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के हम टाइट डो बना के तैयार कर लेंगे, जैसा पूरी का डो होता है। उसके बाद लोइया बना के तैयार कर लीजिए और इसको बेल कर हम पूड़ियाँ तल लेंगे। तो एकदम खस्ता करारी ये चना दाल की पूड़ियाँ बन के तैयार होती हैं। तो आप इसको त्योहारों पे या किसी भी स्पेशल ओकेजन पे बना सकते हो। तो हमने यहाँ पे दिवाली की थाली बना के तैयार कर ली है। kaddu ki sabji के साथ हमने भंडारे वाले आलू की सब्जी भी बनाई है। साथ में है मूंग दाल का हलवा और ये करारी मसाला पूरियाँ। तो आप भी ये मज़ेदार चटपटी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी लगी हमें कमेंट करके आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, एक से लेके दस के बीच में नंबर देके। फिर मिलते हैं आप सबसे एक और नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.